दोस्तों जहां एक तरफ other companies अपने 2024 की air conditioners model market में launch करते जा रही है वहीं डाइकीन में दोस्तों अभी भी आपको old air conditioners के models ही देखने को मिलेंगे इससे में क्या आपको 2024 में अपने लिए डाइकीन air conditioners consider करना चाहिए आज के इस वीडियो में आपको इसी बारे में information दोगा जिसमें में आपको डाइकीन के 1.5 फाइटन 5 star inverter split air conditioners series के बारे में information दोगा साथ ये आपको डाइकीन के 1.5 फाइटन 3 star non inverter air conditioners के बारे में information दोगा वो भी pros and cons के साथ में जिससे कि आपको मदद में लेगी अपने लिए एक past bank DCN लेने में डाइकीन एर कंडिशनर के बारे में बताने से पहले दोस्तों अगर आप पहनी बार अपने लिए कोई एर कंडिशनर खरीदना चाहता है और आपको कोई आइडिया नहीं है कि मार्केट में कौन-कौन से टाइप के एर कंडिशनर अवेलेबल है जैसे कि inverter AC या फिर non inverter AC एर कंडिशनर अपने रूम की साइज के साफ से आपको कितने टन का खरीदना चाहिए जैसे कि 1 टन, 1.5 टन या फिर 2 टन एर कंडिशनर में जो star rating stickers होता है उसमें जो भी star rating mention होती है जैसे कि 3 star, 4 star या फिर 5 star तो आपको कितने star rating का AC अपने लिए खरीदना चाहिए जिससे कि बिजली का बिल आपका काफी हद तक कमाए तो दोस्तों इस topic के उपर हमने आपकी लिए एक detail में वीडियो बना हुआ है जो कि complete AC buying guide वीडियो है एर कंडिशनर खाड़ीतन से बाहले दोस्तों आपको ये वीडियो एक बार जरूर देखना चाहिए जिससे कि आपके सारे टाउट्स लो जाए और आप अपने लिए एक best air conditioner purchase कर पाए दोस्तों इस वीडियो के लिंक आपको description box में मल जाएगी दोस्तों जैसे कि शुरुवात में मैंने आपको बता था कि इस वीडियो में आपको डाइकिन के 1.5 तन 5 स्टार inverter split air conditioner series के बारे में बताऊँगा जिसमें आपको 1.5 तन capacity के अलावा 1 तन और 1.8 तन 5 स्टार inverter split air conditioner के models भी देखने को बलेंगे मैं दोस्तों जो मैं आपको non inverter air conditioner 1.5 तन 3 स्टार बताने वाला हूँ उसमें आपको 0.8 तन और 1 तन 3 स्टार non inverter air conditioner के models भी देखने को बलेंगे सबसे पहले दोस्तों हम 1.5 तन 5 स्टार inverter split air conditioner series के बारे में आपको information देखने को बल जाता है इसलिए सबसे पहले हम इन इर conditioner के आपको common features and technologies के बारे में information देखने के दोस्तों डाइकिन के 1.5 तन 5 स्टार inverter split air conditioner में आपको 5 यार 280 वाट की गुलिंगा अपसेटी बलती है यानि कि actual टन के साथ से दोस्तों डाइकिन के ये ACS आपको 1.5 तन के ही मिलेंगे और अच्छी बात है कि दोस्तों इन models के अंदर आपको maximum cooling capacity 5 यार 750 वाट की मिल जाती है यानि कि extreme temperature बनने पर आप इन ACS से जाधा tonage में भी cooling ले सकता है और ये ACS दोस्तों 200 स्केर फिट तक के एक proper air still room के लिए एक बहुत दी अच्छी चोईस है मैं दोस्तों 5 star ratings के models में आपको 5.20 की ICR value बिल जाती है और 20 star rating parameter के साथ से ये ACS सालना 785 unit consume करता है मैं noise level की बात करें तो आपको 38 decibel का यहाँ पाने minimum noise level देखने को बिल जाता है refrigerant gas की बात करें तो दोस्तों आपको 32 refrigerant gas मिलेगी जो की green gas है और cooling के मामले में काफी efficient है मैं दोस्तों ये सभी inverter ACS stabilizer free operation feature के साथ आता है जिसकी voltage range आपको 130 volts से लेकर 285 volts तक देखने को मिल जाएगी इसका मतलब यह है कि दोस्तों अगर आपके area में इसी बीच में power up and down होता है तो फिर आपको अलग से कोई भी stabilizer इन ACS के साथ लगाने की जरूद नहीं है लेकिन दोस्तों power कितना fluctuate हो रहा है कितना up and down हो रहा है इसका आप exactly कभी भी अंदाजा नहीं लगा सकते इसे में दोस्तों आपको एक individual stabilizer अपने इन ACS के साथ जरूद लगाना चाहिए देखकर आप अपने ACS के लिए एक best type देखर purchase कर सकते है डाइकिन के इन air conditioners में आपको inverter new swing compressor मिलता है इसमें डाइकिन ये claim करता है कि 54 degree ambient temperature में भी आपको इनके compressor से बहुत अच्छी uniform cooling देखने को मिलेगी दोस्तों वैसे 54 degree temperature जो है वो इंडिया में हर एक इलागों में नहीं रहता है और दोस्तों कुछ इलागों में अगर रहता भी है तो भी दोस्तों air conditioner को जो है वो room के temperature को cool करना होता है तो auto error code भी उसी triple display पर visible होगा और indoor unit की cooling course को clean करने के लिए इन ACS में आपको duo clean technology का feature मिल जाता है वहीं दोस्तों इन ACS के अंदर आपको 3D airflow यहाँ पार देखने को मिलेगा indoor unit से यानि कि तीर अलग अलग direction में airflow होगा जिससे कि आपका जो room है वो जल्दी से फिंडा होगा साथ दोस्तों आपको konda airflow का feature भी मिल जाता है और यह feature दोस्तों कुछ इस तरीकी से काम करता है कि suppose अगर आप जब कभी भी AC का on करेंगी और konda airflow पर set करेंगे तो दोस्तों जो air conditioner का blur का जो flow है वो उपर की तरफ होगा जाने कि air जो है वो directly आपकी तरफ थंडी नहीं आएगी क्योंकि दोस्तों यह feature उनके लिए काफी काम का है जिने की allergic issue रहता है और वो ही चाहते हैं कि दोस्तों जब भी AC चले तो जो AC की ठंडी अवा है वो उनकी नाक की तरफ बिल्कुल भी ना है वहीं दोस्तों fast cooling के लिए इन AC में आपको power chill operation का feature मिल जाता है जिसमें दोस्तों AC अपनी maximum cooling capacity में perform करता है और आपको बहुत ही अच्छी शानदार uniform cooling provide करता है इन air conditioners में दोस्तों power saving के लिए आपको econo mode का feature मिल जाता है वहीं दोस्तों air conditioner के indoor rate में आपको power airflow 12 flaps मिलता है यानि कि 2 12 flaps मिलता है जिससे की airflow आपको बहुत ही बैतर देखने को मिल जाता है इन air conditioners में दोस्तों आपको 16 meter का airflow मिलता है आप समझ सकते हैं कि 16 meter जो area होता है वो काफी ज्यादा होता है लेकिन हम expect कर सकता है कि practically आपको 10 meter या 11 meter के आपस पास तो air through ये air conditioners से ज़रूर देखने को मिलेगा ही मिलेगा वहीं दोस्तों air filtration की बात करें तो इन cases में आपको dust filter और PM 2.5 filter में जाता है क्योंकि आवा से वायरस, बाक्टेरियों को proper तरीके से clean करता है और air conditioners से आपको healthy और fresh air provide कराता है वारन्टी की बात करने तो दोस्तों एक साल की overall product पर वारन्टी मिलती है पात सल के PCB और 10 साल की compressor पर इन air conditioners के common features के बाद अब हम बात करेंगे कि दोस्तों इन सभी series म आपको क्या-क्या different features और technologies देखने को मिल रही है सबसे पहले दोस्तों हम indoor unit की size की बात करता है तो जो FTKM, MTKM और FTKR series है उसमें आपको 11 kg का indoor unit मिलता है जबकि दोस्तों JTKJ series में आपको 11.5 kg का indoor unit यहाँ पर मिल जाता है वहीं outdoor unit की size की बात करें तो JTKJ series, FTKM और MTKM series में आपको 32.5 kg का outdoor unit मिलेगा और वहीं दोस्तों आपको FTKR series में यहाँ पर 33 kg का outdoor unit मिल जाता है दोस्तों जो FTKR series है वो एक Wi-Fi enabled smart air conditioner series है उसमें दोस्तों आप पूरा control अपने mobile पर ले सकता है और इसके लिए दोस्तों Daikin की जो Daikin AC Manager आप है उसको आपको अपने mobile पर install करना होत दोस्तों आपको Google Alexa और Voice Assistant का support भी इस air conditioner में देखने को मल जाता है वहीं दोस्तों जो JTKJ series है और FTKM और MTKM series है वो आपको एक normal series देखने को मलती है उसमें आपको Wi-Fi enabled का feature नहीं देखने को मलता है वहीं price के बात करें कि दोस्तों FTKM और MTKM series का जो model है उससे आप फिलाल purchase कर सकता है 45 CR 590 रुपे में वहीं दोस्तों FTKR series के model को फिलाल purchase कर सकते हैं 59 CR 980 रुपे में वहीं दोस्तों JTKJ series का model है उसकी फिलाल current price है 43 CR 990 रुपे दोस्तों इन चारों series के जो best models है उनकी discount buying links में आपको दी हैं description box में latest price and feature के लिए आप best buying link को ज़रू चेक करें अब बात कर सकता हैं दोस्तों TIKIN के इन inverter air conditioners की pros and cons के बारे में दोस्तों cons इनकी कमी आपको इन AC's में यह देखने को मिलेगी कि आपको इन AC's के अंदर separate convertible cooling modes का feature नहीं मिलता यानि कि दोस्तों आप AC को 1.5ton capacity के लावा कम capacity में रन नहीं कर सकता है लेकिन अच्छी बात हैं कि दोस्तों आ अपने maximum cooling capacity में perform करेगा और आपको जादा cooling provide करेगा लेकिन दोस्तों दिक्कत यही है कि आपको कम capacity पे इन AC's को run नहीं कर सकता है लेकिन दोस्तों अगर आपके लिए ये count count नहीं है तो ASL में दोस्तों इन old models को भी आपको अपने लिए जरूर consider करना चाहिए क्योंकि काफी सा दोस्तों यहीं कि आपको true cooling capacity इन air conditioners में मलती है जिसे कि दोस्तों आपका अगर बड़ा रूम भी है तो भी दोस्तों उस रूम में भी आपको ये AC's बहुत ही अच्छी uniform cooling provide करेंगे साथ ही दोस्तों आपको due clean technology का feature मिल जाता है और दोस्तों जो FTKR series का model है वो आपको Wi-Fi enable भ दो मिल जाती है लेकिन दोस्तों before buying आप इन AC's को over purchase करना चाहते है तो अपने pin quotes पर इनके service center के बारे में पहले जरूर पता कर ले में ताकि दोस्तों आपको after sell services डाइकिन की उर से बहतर देखने को मिले क्योंकि दोस्तों जो after sell services होती है उस पर service center ही सब कुछ होता है अब बा में आपको 11 kg का indoor unit मिलेगा जबकि आपको 40.5 kg का यहाँ पर heavy outdoor unit मिल जाता है और इस AC को दोस्तों आप up to 200 square feet तक की room में use कर सकता है इस model में दोस्तों आपको 3.95 की यहाँ पर IC revenue मिल जाएगी और 20 star rating parameter के साफ से यह AC सलना 989 unit consume करेगा इस model में दोस्तों आपको 32 refrigent gas मिलेगी जो कि environment eco friendly, refrigent gas है और green gas है और cooling के मामले में काफ efficient है वहीं दोस्तों इस model के अंदर आपको 38 decibel का यहाँ पर noise level operation देखने को बल जाता है वहीं दोस्तों आपको inbuilt stabilizer free operation का feature भी इस AC के अंदर देखने को बलता है लेकर अगर आप power fluctuation से sure नहीं है तो AC में दोस्तों individual stabilizer इस AC के स आप भी जरूर लगा है वहीं दोस्तों feature की बात करें तो इस AC के अंदर दोस्तों आपको fixed speed यहाँ पर compressor मिलेगा जिसमें डाइकिन ये claim करता है कि 50 degree ambient temperature में भी आपको इस AC से पहुत अच्छी uniform cooling यहाँ पर देखने को मिलेगी वहीं दोस्तों air filtration में आपको PM 2.5 filter और dust filters बल ज आता है जो कि दोस्तों आपको proper air filtration provide करता है वारंटी की बात करें तो एक साल की और और प्रड़क पर आपको warranty मिल जाएगी वहीं पास साल की compressor पर और अगर आप इस AC को अपने ले खरीदा चाहते है तो दोस्तों फिलाहल एस AC को अपने खरीदा चाहते है तो दोस्तों फिला कमी कमी नहीं है और आपका जो रूम है वो अप्टो टून डेट स्केर फिट तक का है तो एससे में दोस्तों कापी सारी वज़ा है इस AC को अपने ले पर्टिस करने की सबसे पहले वज़य तो दोस्तों यह हैं कि आपको इस AC के अंदर heavy outdoor unit मिलता है जिससे कि दोस्तों आपक की लिए बहुत ही अच्छी चॉइस बन जाता है दोस्तों ground level पर जाकर research करते हैं मेहनत करते हैं फिर आपकी लिए वीडियो प्रिपर करते हैं ताकि आपको मादत हो अपने लिए एक best product को choose करने में इससे में दोस्तों अगर आप कोई भी online product purchase करना चाहते हैं तो हमारे दोरा हमारे चनल की काफी ज़्यादा financially help कर देंगे अगर आप हमें support करना चाहते हैं तो हमारे दोरा दी गई affiliate link से ही purchase करें दोस्तों ये रही complete details डाइकीन के 1.5 फाइटन 5 स्टार inverter speed air conditioner और 1.5 फाइटन 3 स्टार non inverter speed air conditioner के बारे में जहां आमने इन दोनों ही air conditioner के एक एक features and technology के बारे के साथ इस वीडियो को share करना बिल्कुल मत दोलेगा और दोस्तों अगर आपकी कोई सवाल है तो please comment किजिए मैं आपके सवालों को reply आपको जरूरू करूंगा दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही बलता है पहुँच अलदेक न्यू वीडियो में तब तक के लिए जय हिं वंदे मातराम